हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से मेरे चैनल पे बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। मेरा अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक करिएगा और अगर चैनल पे नए होंगे तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब करिए। मेरे पास यहाँ पे कुछ चावल बच गए थे दोपहर के खाने के बाद, इन्हें कोई खा भी नहीं रहा था और मुझे फेंकना भी नहीं था, तो मैंने इसे क्या किया, ग्राइंडिंग जार में डाल दिया और इसी के साथ थोड़े से पानी भी डाले साथ में, दो से तीन चम्मच। बीच में अगर पानी लगे तो और भी डाल देंगे। तो ये लीजिए, बढ़िया सा मैंने इसको फाइन ग्राइंड कर लिया। इस तरीके से एक पेस्ट की तरह ये ग्राइंड हो जाएगा। अब हम इसको एक अलग बर्तन में ले लेंगे, क्योंकि हम इसका बहुत ही अच्छा सा एक मिक्सचर तैयार करने वाले हैं, जिसके लिए एक बड़ा चम्मच सूजी भी डाल देंगे और प्याज कटी हुई, बारीक हरी मिर्च कटी हुई, इसी के साथ थोड़ा नमक, लाल मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा धनिया पाउडर भी। अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ मैगी मसाला, आप चाहें तो गरम मसाला भी डाल दें। सारी चीज़ों को हम बढ़िया से मिला लेंगे। तो इस प्रकार से हमारे बचे हुए चावल की बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी बनने वाली है। ये देखिए, कढ़ाई में तेल को हम गर्म कर लेंगे और जो मिक्सचर बनाए हैं उनका बॉल्स बना के इस तरीके से हम डीप फ्राई कर लेंगे। और फ्राई होने के बाद हमारा बहुत ही मज़ेदार सा कुरकुरा नाश्ता बनके तैयार हो जाएगा। अगर दोपहर के चावल बचे हैं तो आप शाम को इसे स्नैक्स में बनाइए, या फिर ऐसे भी छोटी-मोटी कभी भूख लगे तो आप फटाक से इसको बना करके सबको खिलाइए और ख़ुद भी खाइए। जो भी खाएगा वो ज़रूर एक बार पूछेगा कि ये कैसे बना है, किस चीज़ का बना है। पता भी नहीं चलेगा कि ये बचे हुए चावलों से बना है। और हाँ, खाने के बाद तो वो तारीफ़ भी ज़रूर करेगा। तो ये लीजिए, पाँच से छः मिनट लगे, बहुत ही अच्छे से हमारे ये गोल्डन ब्राउन क्रिस्पी नाश्ते फ्राई हो गए हैं। इनको हम अब प्लेट में निकालेंगे और ऐसे ही नाश्ते को हम सारे फ्राई कर लेंगे। और अब ये हमारा झटपट बन गया है दस मिनट में टेस्टी और चटपटा सा नाश्ता बचे हुए चावलों से। इसे हम हरी चटनी या फिर लाल चटनी, केचप, सॉस किसी भी चीज़ के साथ खाएं। ये देखिए, अंदर से मैं तोड़ के दिखा रही हूँ, बहुत ही सॉफ्ट है, ऊपर से क्रंची है। मैं इसे टेस्ट करके देख रही हूँ कि इसका टेस्ट कैसा है, तो बहुत ही टेस्टी है, मज़ा आ गया इसको खा के। आप भी बच गए हैं चावल या फिर नहीं भी बचे हैं तो ताज़े चावल से ऐसे ही बना करके नाश्ता सर्व करिए, सभी लोग खा के खुश हो जाएंगे। तो चलिए मैं इसे खाने फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी है क्योंकि वीडियो आप लाइक करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।